एक अच्छा खासा कस्बा नीलगांव। एक दिन वहां एक डेयरी में दो बटमार घुस गए। लो सारी नकदी इधर दे दो। क्या मतलब? पूछने पर कराते का एक वार पड़ा आ! और वह जमीन सूंघने लगा। क्यों चचा, और कुछ पूछना है? सारी नकदी उठाकर वे दोनों भाग गए। उसी रात एक धनी व्यापारी के घर चार आदमी पहुंचे। आज तो यह बड़ा अमीर बना फिरता है, कल दिवालिया हो जाएगा बच्चू। दरवाजे पर दो चौकीदारों ने उन्हें रोका। अगले ही क्षण उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि मारा किसने है। उन चारों ने व्यापारी की तिजोरी खाली कर दी। अगले दिन पुलिस थाने में, साहब मैं लुट गया। आखिर हुआ क्या? दो गुंडे कराटे के वार से मुझे बेहोश कर सारा पैसा लूट के ले गए। पुलिस अफसर ने शिकायत लिख ली। तभी व्यापारी भी शिकायत लिखवाने आ पहुंचा। इंस्पेक्टर साहब, मैं तो मारा गया, मेरा सारा पैसा जेवरात लुटेरे ले गए, मेरे दोनों चौकीदार अब तक बेहोश पड़े हैं। ठीक है, हम तहकीकात करेंगे। बाद में पुलिस अधिकारियों की बैठक में, लुटेरे दुस्साहसी है और कराते के उस्ताद भी, इन्हें जल्दी ही गिरफ्तार करना बहुत जरूरी है। रात में पुलिस की गश्त बढ़ा दो। पास के एक कस्बे में चाय की दुकान पर, लगता है यहाँ खूब कमाई होती है, आओ जरा गल्ला ही देख ले। चचा, सारा पैसा इस थैले में उलट दो। हे भगवान! अगले क्षण नासूद के दो कैडेट तभी वहीं थे। गुंडे, आओ इन्हें सबक सिखाएं। लुटेरे पैसा लेकर जा ही रहे थे। रखो यह थैला यहां। हाँ, लगते तो पहलवान हो। उसने थैला घुमाकर एक कैडेट को दे मारा। जरूर, यह लो। हाँ? पर कैडेट ने झपट कर उसे नीचे गिरा दिया। बहुत महंगा पड़ेगा बच्चू। नासूद के कैडेट सारे प्रशिक्षण के बावजूद बदमाशों को मुकाबला नहीं कर पाए। जल्द ही वे हार गए। काफी है इतना इनके लिए, चलो। वे पैसा लेकर भाग गए। नासूद केंद्र पर, क्या हुआ? दो गुंडे चाय की दुकान लूट रहे थे, हमने रोकने की कोशिश की पर वे भाग गए। यह तो अच्छी बात नहीं हुई। हमें खेद है बहादुर। तभी पुलिस चीफ कमिश्नर का फोन आया। जी हाँ, मुझे पता है, लुटेरों का एक दल आतंक फैला रहा है। अपने सब आदमियों को लगा दो, इन्हें पकड़ना ही होगा। काली घाटी के खंडहर में कराटे का उस्ताद कारो और उसके गिरोह के लोग। हाँ, आज रात आगरा मेल पर धावा है। मेल ट्रेन आगरा की ओर दौड़ी चली जा रही थी।
अब जंजीर खींचनी चाहिए। रेलगाड़ी के बीहड़ में खड़े होते ही कुछ लोग गाड़ी में घुस आए। जल्दी अंदर चलो। यात्री हड़बड़ाकर उठ गए। क्या हुआ? डाका समझे, निकालो या सोने का हार, लाओ नकदी इधर दो। यात्रियों का सारा कीमती माल लूट लिया गया। अब चलना चाहिए। अगले दिन नासुद केंद्र में कल रात जयगढ़ के नजदीक आगरा मेल को लूट लिया गया। हमारे ही इलाके के डाकू सिर उठा रहे हैं। मैं इलाके का हवाई सर्वेक्षण करूंगा। उसी दिन जहां गाड़ी खड़ी की गई थी उसके आसपास डाकू इंतजार कर रहे होंगे। वे काली घाटी के खंडहर हैं। रेलवे लाइन यहाँ से 2 मील दूर है और इस जगह के आसपास मीलों तक कोई गांव नहीं है। तब तो सुखिया, यह बहुत बढ़िया जगह छिपने की। देर शाम को बहादुर और सुखिया काली घाटी के खंडहरों में गए। क्या मिलेगा यहाँ बहादुर? चुप सुखिया, मुझे लग रहा है हमें कोई देख रहा है। जब वे आगे बढ़े, सिगरेट का टुकड़ा, चलो यहाँ कुछ नहीं है। बहादुर और सुखिया लौट पड़े। तुम जंगल के किनारे पर मेरा इंतजार करना, मैं जल्दी लौटूंगा। पर क्यों? बहादुर लौट गया। कोई पेड़ पर बैठा हमारी निगरानी कर रहा है। मैं सही था। बहादुर चुपचाप उसके पीछे चला। कराते का एक वार और गुंडा चारों खाने चित। सारी ताकत बटोर वह उठा और बहादुर के सामने खड़ा हो गया। सदा हुआ बदमाश लगता है। फिर झपट पड़ा उस पर। बहादुर ने उसकी टांग पकड़ ली और दूसरा कराते का वार किया। गुंडा चक्कर खाकर गिर पड़ा, फिर चीख कर झाड़ियों में भाग गया। जब बहादुर सुखिया के पास लौटा, क्या हुआ? कुछ नहीं, उस जासूस से जरा दो हाथ कर आया हूं। इस बीच कारों के अड्डे पर, सरदार, दो आदमी आए थे इधर, लगता है उनमें से एक बहादुर था। बहादुर? हाँ, वो चीते जैसी फुर्ती वाला था और उसका मुक्का तो फौलादी था, वही होगा। खूंखार कारों ने चुपचाप ही जैसे सौगंध ली। उसके दिमाग में तूफान समझ गया। हीना, जरा इसे थोड़ा कसरत तो कराओ। कराते का उस्ताद हीना, कारों के गिरोह का सबसे खूंखार सदस्य। सरदार, मुझे माफ कर दो, मैंने बहुत कोशिश की पर बहादुर के सामने मेरी एक न चली। हीना ने आदमी को ऊपर उठाया, पहाड़ की चट्टान पर दे मारा। शाबाश! अब सुनो, गोल्ड टावर के आसपास 4 होटल हैं, वेश बदल कर वहां रहो और परसों पास के जंगल में मुझे मिलो।
पुलिस चीफ विशाल बहादुर से मिलने नासुद केंद्र आया। कुछ पता चला गिरोह का? काली घाटी के खंडहरों में गिरोह का एक सदस्य मेरे हाथों से निकल गया। मैंने सारा इलाका छान मारा पर न तो वह दिखा और न कोई और। पर पता चला है कि 10-15 आदमी कुछ दिन से वहां रह रहे थे। तो काली घाटी उस गिरोह का आखिरी पड़ाव था। क्या सोच रहे हो बहादुर? सोच रहा हूं यह कुख्यात गिरोह हमारे क्षेत्र में आया क्यों है। सवाल तो तुम्हारा दिलचस्प है। इसी बीच, अरे यह वही नहीं है जिसे चाय की दुकान में लड़ाई हुई थी? वही तो है। नासुद के दोनों कैडेट उन दोनों आदमियों को पीछे चले। या तो होटल में जा रहे हैं। चलो बहादुर को बता दें। नासुद केंद्र में, बहादुर अभी हमने कराते गिरोह के दो आदमियों को देखा। सचमुच? कैडेट ने बहादुर को होटल में ठहरे हुए व्यक्ति के बारे में बताया। उन पर निगाह रखो। जो हुक्म। बहादुर ने बेला को टेलीफोन किया। हेलो बेला, आज रात हम गोल्ड टावर के पास वाले होटल में पर्यटक बनकर रहेंगे। अच्छा, मैं तैयार होंगी, मुझे लेते जाना। उस शाम एक कमरा चाहिए। जरूर। बहादुर बेला वेश बदलकर श्रीमती डिसिल्वा के नाम से होटल में जा पहुंचे। वो वेटर कुछ पहचाना सा लग रहा है। नासोद का कैडेट है। वेटर संदिग्ध व्यक्तियों के कमरे में गया। चाय और नाश्ता साहब मेज पर रख दो। माइक्रोफोन काम करे तब है। बहादुर के कमरे में। यह काम कर रहा है। गोल्ड टावर का यह काम खत्म हो जाए तो कल मैं देश ही छोड़ दूंगा। तो क्या तुम समझते हो वह सब जेवरात लेकर मैं यहाँ पड़ा रहूंगा? उन्होंने गोल्ड टावर के प्राचीन आभूषणों को लूटने की योजना बनाई है। वे प्रसिद्ध आभूषण तो अब सरकार के कब्जे में है ना? बहादुर और बेला होटल से बाहर आ गए। उनका पीछा करना। बहादुर सीधा पुलिस चीफ के पास गया। सर, मेरा अनुमान सही लगता है, वो कराते गिरोह यहाँ गोल्ड टावर के आभूषण चुराने आया है। पर गोल्ड टावर पर तो 20 सशस्त्र पुलिस वाले पहरा दे रहे हैं। मैं 10 प्रशिक्षित कैडरों को लेकर वहां जाऊंगा। सुरक्षा अधिकारी से कुछ अधिक चौकसी के लिए कहूं क्या? कोई जरूरत नहीं सर, बेहतर यह है कि टावर पर चुपचाप निगरानी रखी जाए। टावर के पास वाले जंगल में बहादुर, सुखिया और 10 प्रशिक्षित कैडेट इंतजार करने लगे। बाहर का दरवाजा बंद है, आभूषणों के चारों ओर बिजली के तार लगे हैं, वे डाका डालेंगे कैसे? दरवाजा तोड़कर और कैसे? उसी समय जंगल के दूसरे हिस्से में, आह, सारा काम 15 मिनट में पूरा हो जाएगा, चलो चलो। कारों का एक आदमी लंबा बांस लेकर दीवार की तरफ दौड़ा।
और बांस के सहारे दीवार फांद गया। उधर बहादुर, यह सन्नाटा तो घबराहट पैदा कर रहा है, लगता है जंगल में कुछ आहट हुई है। अचानक टावर की बत्तियां बुझ गई। वह क्या हो रहा है? बाहरी दरवाजा खुल गया। कारों का गिरोह टावर की ओर दौड़ पड़ा। जल्दी मेरा पीछे आओ। जब डाकू भीतर घुस रहे थे, है? एक पहरेदार ने गोली चलाने की कोशिश की। अरे यह तो चली नहीं रही। चली हुई गोलियां फिर कभी नहीं चलती हैं। मुख्य सुरक्षा अधिकारी ने निशाना साधा। गोली चलाओ, ठहर जाओ, अभी आता हूं। हिना शाक की तरह बढ़ा और मुख्य सुरक्षा अधिकारी को जमीन पर पटक दिया। बाकी डाकुओं ने भीतर घुसकर शेष पहरेदारों को संभाल लिया। कुछ ने अलमारियां तोड़कर अमूल्य आभूषणों पर कब्जा कर लिया। बाहर बहादुर और उसके आदमी, हिना संभालो। हिना बहादुर से भिड़ गया, जबकि बाकी नासुद कैडेट फैल गए। समय बचाने के लिए बहादुर ने घातक नान चाकू निकाल लिया और हिना को बेहोश कर जमीन पर गिरा दिया। आ! नासुद कैडेट दूसरे डाकुओं से भिड़ गए। आभूषणों को समेटने वालों को भी अपना काम छोड़कर नासुद कैडेटों के मुकाबले के लिए आना पड़ा। बहादुर कारों से निपट रहा था। तो तुम हो सरदार, हथियार छोड़ दो तो तुम्हें पता चले मैं क्या हूं। बहादुर ने कारों की चुनौती स्वीकार कर ली और नान चाकू को जमीन पर फेंक दिया। कारो बिजली की तेजी से झपटा, पर बहादुर चौकन्ना था। मुकाबला दो कराटे विशेषज्ञों के बीच था। इधर नासुद कैडेटों ने गिरोह को काबू में कर लिया था।
और दिन के बाद कराटे के किसी जानकार से लड़ने का मौका मिला है।
तो संभालो वार। दो दिग्गज आमने सामने थे। अचानक कारो बहादुर पर झपटा। बहादुर ने वार बचाते हुए जोर की लात मारी। कारो बेहोश होकर गिर पड़ा। सुखिया आगे आया। जवाब नहीं तुम्हारा भी बहादुर, क्या वार करते हो? प्राचीन राष्ट्रीय संपदा की रक्षा तो करनी ही थी। तब तक विशाल भी पुलिस पार्टी को लेकर आ पहुंचा था। शाबाश बहादुर, तुमने एक और षड्यंत्र का भांडाफोड़ कर एक खतरनाक गिरोह का खात्मा कर दिया।